हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, बहुत ज़्यादा खास है, तो वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि आज की वीडियो में आप लोग के साथ कुछ ऐसे लक्षणों के बारे में बताने जा रही हूँ जो कि आपकी इन हेल्दी प्रेगनेंसी के अंतर्गत आते हैं। वो कौन से लक्षण हैं चलिए जानते हैं। उससे पहले वीडियो को प्लीज़ लाइक जरूर कर दीजिएगा। चैनल पे फर्स्ट बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके पास में जो घंटी है उसको दबाकर ऑल पर प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलता रहे, क्योंकि यहाँ पे हम प्रेगनेंसी टिप्स से रिलेटेड हर वीडियो डालते रहते हैं। तो चलिए बात कर लेते हैं वो कौन से लक्षण हैं जिससे कि आपको तुरंत से तुरंत डॉक्टर के पास जाना है, बिल्कुल भी देरी नहीं करना है, क्योंकि अगर आपको ऐसे लक्षण देखने को मिल रहे हैं तो ये मिसकैरेज का भी खतरा हो सकता है। तो चलिए जानते हैं। देखिए सबसे पहला जो लक्षण होता है जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी है, अगर आपको ये लक्षण देखने को मिल रहा है तो आपको बिल्कुल भी देरी नहीं करना है, तुरंत डॉक्टर से कंसल्ट करना है। देखिए अगर आपकी पूरी प्रेगनेंसी में किसी भी टाइम अगर आपको ब्लीडिंग होती है, अचानक से एकदम ब्लीडिंग होने लगती है, तो आपको इस लक्षण को भी बिल्कुल इग्नोर नहीं करना है, ठीक है। तो आपको तुरंत से तुरंत डॉक्टर से मिलना है, कंसल्ट करना है, ठीक है। अगर आपको पूरी प्रेगनेंसी में वोमिटिंग की समस्या बहुत ज़्यादा रहती है, जैसे कि आपको शुरू के मंथ में किसी किसी महिला को जो होता है पूरी प्रेगनेंसी बिल्कुल भी वोमिटिंग नहीं होती है, लेकिन किसी किसी महिला को इतनी ज़्यादा वोमिटिंग होती है कि अगर वो जूस पी रहे हैं, कोई भी लिक्विड वाली चीज़ें खा खा पी रहे हैं, पानी भी पी रहे हैं, यहाँ तक कि चाय कॉफ़ी कुछ भी पी रहे हैं, तो उनको तुरंत वोमिटिंग हो जाती है। तो बहुत ज़्यादा हद से ज़्यादा वोमिटिंग होना बच्चे के लिए भी ठीक नहीं होता है, ठीक है। अगर आपको बहुत ज़्यादा वोमिटिंग होगी, आपका खाना बिल्कुल पेट में नहीं रुकेगा, पेट में नहीं जाएगा, तो बच्चे का विकास भी अच्छे से नहीं हो पाएगा, बच्चे का विकास रुक जाएगा, तो आपके बच्चे को दिक्कत हो सकती है, ठीक है। तो आपको ऐसे में तुरंत से तुरंत डॉक्टर के पास जाना है और उल्टियाँ की डॉक्टर कुछ टैबलेट वगैरह देंगे जिसकी जिससे कि आपकी जो उल्टियाँ हैं, वोमिटिंग वगैरह कम हो सके और आपका खाना पचे, ठीक है।
और
तीसरा जो लक्षण है वो उसकी भी बात कर लेते हैं दोस्तों। देखिए तीसरा लक्षण है, अगर आपको आपका बच्चा जो है अगर दिन भर में बिल्कुल भी हलचल नहीं करता है तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट लक्षण है। आपको बिल्कुल भी इसको इग्नोर नहीं करना है। आपको महसूस करना है कि आपका बच्चा हलचल कितने बार करता है, दिन भर में आपको कितने हलचल महसूस होती है, कितना मूवमेंट करता है बच्चा, क्योंकि बच्चे की मूवमेंट करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। आपको बिल्कुल भी पता नहीं चल रहा है बच्चा मूवमेंट नहीं कर रहा है, तो हो सकता है बच्चे को अंदर पेट में कोई भी दिक्कत हो रही हो, कोई परेशानी हो रही है, जिसकी वजह से बच्चा बिल्कुल भी मूवमेंट नहीं कर रहा है। तो आपको महसूस करना है इस चीज़ को। देखिए आपको क्या करना है, रात के टाइम, रात की जो टाइम है आपको हल्का खाना खाना है, मतलब एकदम भारी खाना नहीं खाना है। और जब भी आप खाना खाती हैं ना तो खाना खा के आपको थोड़ी बहुत देर वॉक करना है, मतलब टहलना है थोड़ा सा, ठीक है, टहलना है आपको। और आपको अपने हाथ से अपने पेट पे सहलाना है और थोड़ा महसूस करना है कि आपका बच्चे ने हलचल की है या नहीं की है।
अगर आपका बच्चा बिल्कुल भी हलचल नहीं करता है तो आपको तुरंत डॉक्टर के पास जाना है, ठीक है। अगर बच्चा हलचल, आप पेट पे हाथ रखेंगे, थोड़ा बहुत सहलाएंगे ना, तो बच्चा ज़रूर आपका हलचल करता है, ठीक है। अगर नहीं करता है इस मोमेंट पे भी तो आपको तुरंत डॉक्टर के पास जाना है, बिल्कुल भी लापरवाही नहीं करनी है। चौथे लक्षण की बात कर लेते हैं दोस्तों। अगर आपका पेट बिल्कुल भी नहीं बढ़ रहा है, पेट का आकार बिल्कुल भी नहीं बढ़ रहा है, ठीक है, पेट पे आपको कोई भी बदलाव नज़र नहीं आ रहा है, तो आप समझ जाइए कि आपके बच्चे का विकास अंदर अच्छे से नहीं हो रहा है। लेकिन एक चीज़ और है दोस्तों, अगर आपकी पहली प्रेगनेंसी है तो हो सकता है आपका पेट जो है कम दिखाई दे, ठीक है। लेकिन अगर आपकी दूसरी तीसरी प्रेगनेंसी है तो अगर ऐसे में आपका पेट नहीं बढ़ रहा है, पेट बिल्कुल भी पता ही नहीं चल रहा है, तो हो सकता है बच्चे का विकास अच्छे से नहीं हो रहा है दोस्तों। तो ऐसे में आपको तुरंत डॉक्टर के पास जाना है, ठीक है। डॉक्टर से कंसल्ट करना है, अपनी रिपोर्टें में वगैरह में देखना है कि बच्चा के विकास अच्छे से हो रहा है या नहीं हो रहा है। बच्चे का विकास अच्छे अच्छे से होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। तो ये कुछ जो लक्षण थे वो आपको पूरी प्रेगनेंसी में अगर नज़र आते हैं तो आपको डॉक्टर से ज़रूर से ज़रूर कंसल्ट करना है, क्योंकि ये कुछ लक्षण जो हैं वो अनहेल्दी प्रेगनेंसी के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। इन बातों का आपको खास ख्याल रखना है। और इस वीडियो से ज़रा सी भी आप लोग को नॉलेज मिली हो, ज़रा सी भी हेल्प हुई हो आप लोग की, तो वीडियो को आगे ज़रूर शेयर करें। और चैनल पे पहली बार आएँ तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, ठीक है। मिलती हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक पे। Bye bye and take care.